Hello guys and welcome back to your channel Exam Republic. तो दोस्तों आज हम कवर करने वाले हैं part seven of the January March current affairs series में international relations में हम जानेंगे रेस्ट ऑफ the world से related current affairs. Last video में हमने जाना था इंडियाज नेबरहुड से रिलेटेड current affairs, तो आज हम देखेंगे rest of the world part one और नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे पार्ट टू, जिसमें कि हम कंप्लीट international relations को कर लेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं हम आज का ये वीडियो। तो दोस्तों शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि प्लीज़ आप यदि नए हैं हमारे चैनल पे तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, जिससे कि आने वाले ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। और जैसे कि मैंने पहले भी कहा है कि नब्बे परसेंट ऑफ the views हमारे जो अनसब्सक्राइब्ड पीपल हैं उनके तरफ से आ रहे हैं, तो प्लीज़ यदि आप हमारे चैनल को देख रहे हैं, इसके वीडियोस को पसंद कर रहे हैं, तो एक सब्सक्राइब बटन जरूर प्रेस कर दीजिए। आपका एक क्लिक हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है हमें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं हम आज का ये वीडियो। तो आज कौन कौन से टॉपिक देखने वाले हैं हम वो जान लेते हैं। पहले तो नैन्सी पेलोसी जी के बारे में जानेंगे हम, उसके बाद हम जानेंगे Boeing F fifteen E X जो कि एक फाइटर है, इस एयरक्राफ्ट के बारे में जानने वाले हैं। ब्लास्ट नियर इसराइल एम्बेसी ये जनवरी में हुआ था, इसके बारे में जानेंगे। यू एस ने दोबारा रीज्वाइन कर लिया है यू एन एच आर सी, इस न्यूज आइटम को देखेंगे। फिर हम जानेंगे कंसर्न फॉर रिलीजियस फ्रीडम, ये यू एस डिपार्टमेंट डेजिग्नेट करती है कंट्रीज को, तो उन्होंने किन किन कंट्रीज को डेजिग्नेट कराया है एज कंट्रीज ऑफ कंसर्न, इस न्यूज आइटम को देखेंगे। कुवैत के पी एम रीअपॉइंट हो गए हैं एज पी एम, तो इन कौन है ये पी एम, इनके बारे में जानने वाले हैं हम। फिर हम जानेंगे कि किस कंट्री ने एक अनोखी मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री ऑफ लोनलीनेस बनाई है to combat the suicidal tendencies जो पैदा हो गई है लोगों के अंदर ड्यू टू कोविड नाइनटीन। तो इस मिनिस्ट्री को जानेंगे कि कौन सी कंट्री ने ये मिनिस्ट्री बनाई है और कौन इसके हेड है। इंडिया ने पहली बारी संस्कृत का यूज किया है एट यू एन एस सी, के एनवायरनमेंट के ऊपर मीटिंग हुई थी तो उसमें संस्कृत का यूज किया गया है, तो इस न्यूज आइटम को देखेंगे। फिर हम जानेंगे the most powerful Arab nation ये कौन बन गया है, ठीक है, तो ये पूरी लिस्ट के बारे में हम आज जानने वाले हैं। और लास्ट में हम जानेंगे प्रेसिडेंट ऑफ किर्गिस्तान और युगांडा जो कि नए नए अपॉइंट हुए हैं, ये कौन कौन पर्सनालिटीज हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो पहली न्यूज आइटम देख लेते हैं नैन्सी पेलोसी जी के बारे में। तो न्यूज क्या रही थी, the Nancy Pelosi has been re-elected as the speaker of House of Representative. तो यू एस का जो आप समझ लीजिए लोकसभा है, जैसे इंडिया में पार्लियामेंट के दो हाउस हैं, लोकसभा और राज्यसभा, तो जो लोअर हाउस है the house of representatives, उसके अंदर स्पीकर इनको री इलेक्ट कर लिया गया है। तो स्पीकर पूछा जा सकता है कि कौन है, ठीक है, ये कई बार पूछा जाता है, कई बार वाइस प्रेसिडेंट पूछ रहे थे यू एस के कौन बने, तो उसी हिसाब से स्पीकर भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो नैन्सी पेलोसी जी को बनाया गया है और ये डेमोक्रेटिक पार्टी के ही हैं जो कि जो बाइडन जिस पार्टी के हैं उन्हीं पार्टी की हैं ये नैन्सी पेलोसी जी, और ये दो सौ सोलह वर्सेस दो सौ उन्नीस वोट से जीत गई थी, जो कि इनके राइवल थे केविन मैकार्थी, उनको हटा के हरा के, जो कि रिपब्लिकन अपोनेंट थे। तो Nancy Pelosi is the speaker of House of Representative of U S, तो ये याद रखना है आपको। अगली न्यूज़ देख लेते हैं, Boeing F fifteen E X. तो ये जो फाइटर आप देख रहे हैं Boeing F fifteen E X, ये क्या करा है, यू एस गवर्नमेंट ने अप्रूवल दे दिया है बोइंग को कि वो ऑफर कर सकती है इंडिया को, इंडियन एयरफोर्स को। जब इंडियन एयरफोर्स ने एक टेंडर निकाला है एक सौ चौदह जेट्स का, तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि U S F fifteen E X fighter हमें ऑफर करेगा। तो जो अपाचे हेलीकॉप्टर्स हैं जो कि हमने ऑलरेडी ऑर्डर करे हैं बोइंग से ए एच सिक्सटी फोर, तो ये क्वेश्चन भी आया था एक बार एक एग्जाम में कि अपाचे हेलीकॉप्टर कौन सी कंपनी बनाती है, तो बोइंग बनाती है। तो उसी तरह एफ फिफ्टीन ई एक्स आ सकता है कि कौन सी कंपनी बनाती है, तो ये बोइंग बनाती है यू एस की, ठीक है। और इंडिया में इनका कोलैबोरेशन है टाटा बोइंग एयरफोर्स लिमिटेड से, ठीक है। तो इंडिया ने जैसे कि मैंने बताया अपाचे के ऑलरेडी बाईस हेलीकॉप्टर्स ऑर्डर कर चुके हैं और सिक्स एडिशनल इस साल करे थे इन्होंने। और बोइंग और क्या डिलीवर करने वाला है हमें, three P eight I long range maritime patrol aircraft. ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं, ये नेवी को देगा बोइंग, ठीक। अगली न्यूज़ पे आ जाते हैं, ब्लास्ट नियर इसराइल एम्बेसी। तो जो दिल्ली में इसराइल की एम्बेसी थी अब्दुल कलाम रोड पे, उस पे एक ब्लास्ट हुआ था उसके पास, एम्बेसी के पास, और ये हुआ था उनतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है। तो अब ऐसे इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, क्योंकि ये ट्वेंटी नाइन्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेशन थी, उस दिन को उनतीस साल हो गए थे इंडिया और इसराइल के डिप्लोमेटिक रिलेशंस को। एम्बेसीज जो सेटअप हुई थी दोनों कंट्री के बीच में, डिप्लोमेटिक रिलेशन जो शुरू हुए थे, उसको उनतीस साल की एनिवर्सरी थी। उसी दिन ये ब्लास्ट हुआ था एक गाड़ी के अंदर। तो और उसमें एक लेटर भी मिला था जो कि इजरायली एम्बेसडर को मिला था, एड्रेस था, और उसमें एक ये सजेशन था कि ये ईरान इसके पीछे है। अब ईरान के पीछे है क्योंकि ईरान के एक जनरल थे मेजर जनरल सोलेमैनी, ये आपको मैंने बताया भी था, बहुत इंपॉर्टेंट थे। इनको असैसिनेट कर दिया था यू एस ने ड्रोन स्ट्राइक में जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी। तो उसका बदला लेने के लिए, एक मैसेज सेंड करने के लिए ये एक बम ब्लास्ट किया गया था near Israeli embassy in Delhi. अगली न्यूज आइटम देखते हैं, U S to rejoin U N H R C. तो यू एस जो है वो United Nations Human Rights Council को रीजॉइन करने वाला है। बाइडन ने ये डोनाल्ड ट्रंप का एक और डिसीजन है जो रिवर्स कर दिया। तो बाइडन ने ये रिवर्स किया है, डोनाल्ड ट्रंप ने इनसे विड्रॉ कर लिया था। क्यों विड्रॉ करा था? क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि जो काउंसिल है वो बायस्ड है अगेंस्ट इसराइल, कुछ इनके डिसीजन जो है वो बायस्ड हैं, इसराइल के खिलाफ हैं। और इसराइल आप जैसे कि जानते हैं यू एस का बहुत अच्छा एलाई है, और दो हज़ार अठारह में विड्रॉ कर लिया था यू एस ने यू एन एच आर सी से। और ये भी कहा था यू एस ने कि इनके बोर्ड पे कुछ ऐसे आपने बिठा रखे मेंबर्स जैसे कि चाइना, पाकिस्तान, जिनका खुद का ह्यूमन राइट रिकॉर्ड बहुत खराब है, सऊदी अरेबिया, तो उस हिसाब से उन्होंने कहा था ये काउंसिल बेकार है। तो अब इसको बाइडन ने रिवर्स कर दिया है और ये ज्वाइन करेगा यू एस दोबारा।
अब यू एन एच आर सी के बारे में जान लेते हैं। ये ह्यूमन राइट्स काउंसिल जो है यूनाइटेड नेशन की बॉडी है और इसका मिशन क्या है, एम क्या है, किस लिए बनाई गई है, to promote and protect human rights around the world. ठीक है, ह्यूमन राइट्स की रक्षा करता है ये। और इसके अंदर सैंतालीस मेंबर्स है जो यू एन असेंबली से इलेक्ट होते हैं तीन साल के लिए रीजनल ग्रुप बेसिस पे। ठीक है, और इसका हेडक्वार्टर है जिनीवा स्विट्जरलैंड में। और इसका काम क्या है, जैसे कि मैंने बताया ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्शन करना इसका काम है। It address investigates allegation of breaches of human rights in United Nation member states. और ये freedom of association, assembly, expression, belief, ये सब राइट्स प्रिवेंट करता है, प्रोटेक्ट करता है rather throughout the world. ठीक है, तो ये है यू एन एच आर सी के बारे में जिसको यू एस दोबारा रिज्वाइन करने वाला है। अगली न्यूज आइटम देख लेते हैं, कंसर्न फॉर रिलीजियस फ्रीडम। तो इससे न्यूज क्या थी कि यू एस ने डेजिग्नेट कर दिया है पाकिस्तान और चाइना को as countries of particular concern in religious freedom. तो ये आ सकता है कि कौन कौन सी कंट्रीज को यू एस ने डेजिग्नेट करा है as countries of concern in religious freedom, जहाँ पे आज़ादी नहीं है धर्म की, पर्सन्स को आज़ादी नहीं है कि वो कौन सा धर्म फॉलो करे। ठीक है, तो यू एस और चाइना को डेजिग्नेट करा है और आठ कंट्रीज हैं टोटल जिनको की करा गया है that are particular concern for violation of religious freedom. तो कौन कौन सी कंट्रीज हैं ये देख लेते हैं। चाइना, पाकिस्तान तो है ही, म्यांमार है जहाँ पे हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था मिलिट्री कूप हुआ है, इट्रिया है, ईरान है, Nigeria, South Korea, Saudi Arabia, Tajikistan and Turkmenistan. तो ये कंट्रीज हैं जो यू एस ने डेजिग्नेट करी हैं as concern in religious freedom. और तीन कंट्रीज, चार कंट्रीज ऐसी भी हैं, Comoros, Cuba, Nicaragua and Russia, जो कि स्पेशल वॉच लिस्ट पे रखा गया है for severe violations of religious freedom. तो इसमें आपको इतना याद रखना है कि पाकिस्तान और चाइना को डेजिग्नेट किया है। कुवैत पी एम रीअपॉइंटेड। अब कुवैत के पी एम कौन है, न्यूज क्या आई थी, Kuwait Emir has been reappointed as prime minister. तो क्या नाम है इनका, शेख सबा अल खलीद अल सबा। तो आप अल सबा के नाम से याद रख सकते हैं, शेख अल सबा, जिनको जो कि प्राइम मिनिस्टर हैं, बन गए हैं कुवैत के दोबारा से। ठीक है, और आपको इससे रिलेटेड न्यूज़ बता देता हूँ, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। कुवैत की कैपिटल है कुवैत सिटी और इनकी करेंसी है कुवैती दिनार। अगली न्यूज़ देख लेते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ लोनलीनेस। तो ये न्यूज़ क्या थी, Japan appoints minister of loneliness to address the growing suicide rate amid COVID nineteen. तो कोविड नाइनटीन में जो सुसाइड रेट बढ़ रहा है, लोगों को साइकोलॉजिकल इश्यूज हो रहे हैं, उसकी वजह से सुसाइड रेट जो बढ़ रहा है उसको टैकल करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ लोनलीनेस बनाई है जापान ने। तो ये आपको याद रखना है, कंट्री पूछी जाएगी मिनिस्ट्री ऑफ लोनलीनेस को किसने बनाई है ड्यूरिंग कोविड नाइनटीन, तो आपको बोलना है जापान is the answer. तो जापान के पी एम जो हैं सुगा जी, उन्होंने अपॉइंट किया है तेत्सुशी साकामोटो को इनके as a minister of ministry of loneliness. ठीक है, तो इनका काम क्या होगा, रिवाइटलाइजिंग the regional economies और नेशनल जो बर्थ रेट फॉल हो रहा है उसको टैकल करना इनका काम होगा। तो मिनिस्टर का नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, जापान ने करी है, ये आपको याद रखना है। और इससे रिलेटेड न्यूज़ ये है कि दो हज़ार अठारह में यूनाइटेड किंगडम जो है बन गया था पहली कंट्री जिन्होंने इसी नाम से एक मिनिस्ट्री बनाई थी। ठीक है, तो यूनाइटेड किंगडम आप याद रख सकते हैं। और जापान जो है उन्होंने पेंडेमिक के दौरान बनाई है, तो ये आपको याद रखना है, ये लेटेस्ट न्यूज़ है। अगली news, India uses Sanskrit at United Nation Security Council. तो न्यूज़ क्या है, Shri Prakash Javadekar uses Sanskrit for first time at U N S C on climate change. तो एक क्लाइमेट चेंज पे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग थी, तो वहां संस्कृत का यूज किया गया है। तो starting his debate on climate change, Javadekar address the other dignitaries with Sanskrit hymn from Shukla Yajurveda. तो शुक्ल यजुर्वेदा से इन्होंने एक हिम लिया था और वो क्या था, ही रिसाइटेड the शांति पाठ। तो शांति पाठ है ओम देव शांति अंतरिक्षकम, तो ये इन्होंने पूरा का पूरा रिसाइट किया था अपनी एड्रेस को बिगिन करने से पहले। तो इंडिया ने पहली बारी यू एन एस सी की किसी मीटिंग में संस्कृत का यूज किया है, तो ये न्यूज आइटम थी। मोस्ट पावरफुल अरब नेशन देख लेते हैं, तो कौन सा है, झंडे से आपको पता चल गया होगा देख के, Saudi Arabia has been ranked the most powerful country in the Arab world. तो अरब वर्ल्ड की सबसे पावरफुल कंट्री कौन बन गई है, सऊदी अरेबिया। तो सऊदी अरेबिया वैसे ओवरऑल जो रैंकिंग है उसमें eleventh most powerful country in the world है। अगर एज अ वर्ल्ड होल देखें तो उसमें फर्स्ट है यू एस ए, लेकिन सऊदी अरेबिया जो है वो इलेवेंथ कंट्री है। और इस्लामिक और अरब वर्ल्ड में ये फर्स्ट रैंकिंग पे आई है फॉर ट्वेंटी ट्वेंटी वन, और ये मैगजीन है सी ई ओ वर्ल्ड जिन्होंने ये रैंकिंग निकाली है। यू एस ए टॉप पोजीशन पे रहा, चाइना सेकंड रहा, रशिया थर्ड रहा और फोर्थ रहा इंडिया। तो ये है रैंकिंग जिसमें कि अरब मोस्ट पावरफुल नेशन जो है वो सऊदी अरेबिया बन गया है एज पर this ranking. अगली न्यूज देख लेते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ किर्गिस्तान। तो Sadyr Japarov wins the presidency of Kyrgyzstan. तो किर्गिस्तान आप जैसे कि मैप में देख सकते हैं, रेड में हाईलाइट किया हुआ है मैंने, ये जो है एक सेंट्रल एशियन कंट्री है जो यू एस एस आर का पार्ट थी, जो ब्रेक हो गया था तो उसमें से किर्गिस्तान बनी थी। तो ये इनके प्रेसिडेंट बन गए हैं सादिर जैपरोव। तो ये क्वेश्चन आ सकता है सादिर जैपरोव कौन सी कंट्री के प्रेसिडेंट बने हैं, तो वो होगा किर्गिस्तान, या उल्टा भी पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और इनकी कैपिटल है बिश्केक और करेंसी है किर्गिस्तानी सोम। Similarly president of Uganda कौन बने हैं, तो Uganda's long time leader Yoweri Museveni declared the election winner. तो ये आपको नाम याद रखना है, योवेरी मुसेवेनी, ये युगांडा के प्रेसिडेंट बने हैं। युगांडा एक अफ्रीकन नेशन है और इसकी कैपिटल है कंपाला और करेंसी है युगांडन शिलिंग। तो दोस्तों ये था हमारा पहला पार्ट जिसमें हमने थोड़े से टॉपिक डिस्कस करे हैं रेस्ट ऑफ the world के। अगले पार्ट में हम जानेंगे, इसको आगे ले जाएंगे डिस्कशन को, और जो बचे हुए current affairs हैं rest of the world international relation से वो हम जरूर देखेंगे, जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों यदि आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है अब तो सब्सक्राइब करना जरूर बनता है, तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहे। तो दोस्तों अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में रेस्ट ऑफ the world के सेकंड पार्ट के साथ। तब तक के लिए bye bye and happy learning.